तेल लगा लो डाबर का, नाम मिटा दो बाबर का।
बाबर की धुआंधार बैटिंग देख के रमीज राजा ने फोन लगाया जिम्बाब्वे, वहीं बैठे बैठे, और आगे से भाई साहब जिम्बाब्वे वालों ने इतनी गंदी गाली दी है और ये भी धमकी दी है साथ में कि अगर दोबारा फोन लगाया ना लंबे बालों वाली डायन, तेरे पीछे हम अपने पागल कुत्ते छोड़ देंगे। पहले तो babarazam ने 58 पे 5 थे Sri Lanka के, वहां से 170 करवा दिए। फिर इतनी गंदी सी शक्ल बना के बाहर चला गया अपनी जान पे खेलते हुए, 6 बोले और 5 रन। मतलब ये जो इसका अमूल्य योगदान है, मुझे नहीं लगता पाकिस्तानी इसका कर्ज अदा कर पाएंगे वैसे, और जो पहले ही कर्जदार हैं वो तो वैसे भी नहीं कर पाएंगे। Sri Lanka ने एक अच्छा जरूर काम किया, फखर जमान को जल्दी आउट कर लिया, ये अच्छी बात है, लेकिन बाबर को जल्दी आउट नहीं करना था। फैंस ऐसे निराश हो गए, ऐसे सो गए, मतलब जैसे कि उनको यह लगा कि हमारी तो कमेटी डूब गई हो। ऐसा कुछ नहीं है भाई, हमने india वालों ने क्या गलती करी, हमने यही तो गलती करी, ये भसड़ वाले जल्दी जल्दी हमने आउट कर लिया और हम खुश हो गए। क्योंकि ये अगर रुकेगा ना 9-10 ओवर, ये आधी टीम को तो खुद ही ले मरेगा। विकेट चाहिए होता है रिजवान का ऊपर से, बाकी ये दीदी का तो, इसकी तो पक्की कमेटी डूबी है भाई। ये तो तैयार, ये तो काला काला पहन के इसलिए आई थी कि बाबर को काले झंडे दिखा सकूं। कसम से मतलब यार क्या बैटिंग करके गया babarazam, आउटस्टैंडिंग Asia cup गया बाबर का। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि बाबर इतना गंदा खेलने के बावजूद यहां से एशिया कप जीत के चला जाए, तो ये उसके लिए एज कैप्टन बहुत बड़ी अचीवमेंट हो जाएगी। ये बात शायद हर पाकिस्तानी को अच्छी लगेगी, जो कि एक जेन्युइन बात भी है। वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके थोड़ा सा ना काम को खींच के रखा करो तुम, जैसे babarazam ने काम खींच के रखा ना, ऐसे ही रखो तुम भी, ढील बिल्कुल भी मत दो। Thank you.
भटको चाहे जहां, काम होगा सिर्फ यहाँ।